कि नमस्कार मित्रों उत्तर प्रदेश का चुनाव चौथे चरण की और बढ़ रहा है और पहले चरण से चौथे चरण तक हमने कई सवाल अखिलेशी से पूछे है और हर सवाल पर अखिलेश यादव चुप रहे है पहली सूची समाजवादी पार्टी की बाहर आई उमीदवार कम उमीदों पर वार करने वाले जादा नज़र आए जेल वाले बेल वाले सप्पा की सूची में नज़र आए सवाल पूछा तो अखिलेश यादव चुप और उसके बाद कभी दूसरी सूची नहीं आई चुनाव आगे बढ़ा उन्नाव के दलित परिवार की एक मा अपनी बेटी के जीवन को बचाने के लिए अखिलेश यी के सामने आई अखिलेश यी की सरकार में तो सुनवाई और कारवाई दोनों ही नहीं होते थे कम से कम एक मा की सुनवाई तो हो जाती एक दलित बेटी बच तो जाती अखिलेश जिते सवाल पूछा कि समाजवादी पाड़ी के नेता ने दलित बेटी का अभरण की और हत्या की अखिलेश यादव चुप तीसरे चरण के साथ साथ एहमदाबाद बंधमाकों के नियायले का निर्देश आया उन्चास आतंक वादियों में से 38 को फांसी की सजा 11 को ता उमर कैद हुई नियायले के फैंसले पर अखिलेश यादव चुप क्योंकि आतंक वादी का सीधास समाजवादी पाड़ी के साथ तार जुड़े मिले आतंकी के परिवार समाजवादी पाड़ी और अखिलेशी के साथ सीधे तार जुड़े है न्यार लेके फैंसले का स्वागत करना तो दूर आतंक की को सरक्षन देने के काम पर भी अखिलेश यादव चुप तीनों सवालों पर अखिलेश यादव चुप आजम गड को आतंक बाद का गड बनाना है इस पर अखिलेश यादव चुप और जो पिछले कल समाजवादी पार्टी के नेता जिसकी बेहन और उनका बेटा उनके ही परिवार में रहता है ये रंगेश और अखिलेश का खेल ये रंगेश और अखिलेश का खेल दस लोगों की जान को ले लेता है जहरिली शराब से लोगों की जान चले जाती है क्या रंगेश यादव अखिलेश यादव इस पर जवाब देंगे कि अखिलेश यादव फिर चूप इनकी सरकार में इनकी पार्टी के ही लोगों ने गुंडे हो अपरादी हो आतंकी हो या शराब बेचने वाले माफिया हो निर्दोश लोगों की जान को लेने का काम क्या है लेकिन अखिलेश यादव फिर चुप ये रंगेश अखिलेश का खेल ये देश के सामने एक बार फिर आया है आतंकी अखिलेश का कनेक्शन सामने आया है जेल और बेल और अखिलेश का सामने आया है दलित लड़की बेटी का अपरन और अखिलेश की पार्टी के नेता का खेल भी सामने नजर आया है तो मैं तो यही कहूंगा अखिलेश तेरे चार यार गुंडा अपराधी माफिया और भष्टा चार अखिलेश तेरे चार यार गुंडा अपराधी माफिया और भष्टा चार अखिलेश फिर चुप अखिलेश फिर चुप यह चुप़ी का कारण क्या है क्या किसी सवाल का सीधा जवाब नहीं देंगे अखिलेश क्या रंगेश और अखिलेश के खेल का जवाब नहीं देंगे अखिलेश क्या आतंकी और अखिलेश के इस मेल का जवाब नहीं देंगे अखिलेश क्या जेल और बेल का जवाब नहीं देंगे अखिलेश मैं तो यही कहूंगा अखिलेश चुप कियो अखिलेशी बोलिए धन्यवाद इस जो मैंने प्रैस की इस से रिलेटिड आपका कोई सवाल है उत्तर प्रदेश के चुनाव को लेकर बारतियनता पार्टी कारकरताओं की पार्टी है बूत जीता चुनाव जीता और 2017 हो 1900 से पहले 14 हो हमने बूत भी जीता लोगों का काम काम करके लोगों का दिल जीता है और इस बार चुनाव भी जीतेंगे मोदी जी योगी जी के काम ने लोगों का दिल जीता है कारे करताओं की कड़ी मेहनत और जनता के शीरबात से बूत जीतेंगे और उत्तर प्रदेश का चुनाव भी रिकॉर्ड सीटें जीतकर जीतेंगे गुंडा और माफियों के खलाफ कड़ी कारवाई हमने पिछले पांच वर्षों में भी की है और मैं आपके चैनल के माध्यम से देश की जनता और उत्तर प्रदेश की जनता को विश्वास दिलाना चाहता हूँ आगे और ध्रड़ता के साथ आपरादी माफियों के खिलाफ कारवाई होती रहेगी लेकिन बड़ा सवाल ये खड़ा होता है कि प्रियंका गांधी जी के कोनेक्शन कहां जुड़े हैं राष्टियो सुरक्षा और आतंक वाद को फजूल की बात कहती है अखिलेश योगा और आतंकी परिवार के कोनेक्शन पर कोई सवाल खड़ा नहीं करती है उन्नाव की दलित परिवार की बेटी की अपरन और हत्या पर प्रयंका जी अखिलेची से सवाल खड़ा नहीं करती है दस लोगों की जहरीली शराब बेचने से मिर्त्ती हो गई रंगेश अखिलेश से प्रयंका गांदी जी सवाल नहीं पूछती है आखिरकार प्रयंका गांदी जी का इन माफियों के साथ क्या connection है प्रयंका गांदी जी बताए क्या मजबूरी है लड़की हूँ लड़ सकती हूँ लेकिन सच बात नहीं कह सकती हूँ अयोध्या का चुनाब भी 27 को आने वाला है लेकिन उत्तर प्रदेश और देश की जनता जानती है कि अखिलेश यादव जी और समाजबादी पार्टी के नेता कहते थे और भाजबा के उपर तैंजकस के कहते थे कि BJP वाले कहते हैं राम लला हम आएंगे मंदिर वहीं बनाएंगे पर तारीक कब बताएंगे मैं सपष्ट करना चाहता हूँ हमने शिला नयास भी कर दिया भव्य राम मंदिर भी बनाएंगे और पूरा जनादेश लेकर फिर सरकार भी बनाएंगे जिसके ओपर राम लला का अशीरबाद हो सारे देवी देवताओं का और जनता का अशीरबाद हो वो हार ही नहीं सकते हम जनता के लिए ही समर्पित हैं आगे भी जनता के लिए समर्पित रहेंगे उत्तर प्रदेश के विकास को नई उन्चाईयों पर ले जाने का काम करें नहीं ऐसा नहीं है अटल जी हृदेस म्राठ है उत्तर प्रदेश के नहीं पूरे देश के भारत में परमानु विस्पोट करके पूरी दुनिया भर को भारत की ताकत को भी दिखाया कारगिल युद में दुनिया भर के दवाब के बावजुद भारत नहीं छोड़ कर गए बलकि एक एक पाकिस्तानी आतंक वादी और वहां के सेना के लोगों को खदेड कर भारत की एक-एक इंच भूमी वापस लेने का काम किया था अटल जी के समय ही गाउं-गाउं को जोडने का काम परधानमित्री ग्रामिन सड़कियोजना में शुरू हुआ था आज इसको मोदी जी चरम सीमा पर लेकर जाने का काम कर रहे हैं अटल जी तो लोगों के हिर्दे में बसते हैं अटल जी का काम आज तक भी जन्जन याद करता है चलिए आगे अगे अगे देखिए जो जो घटना की आप बात कर रहे हैं उस वीडियो को बहुत ध्यान से देखना चाहिए स्पश्ट पता जलता है समाजवादी पार्टी की परिवार के लोग तो छोड़के चले ही गए पार्टी के भी ऐसे विधायक सांसद पूर मंत्री छोड़के जा चुके हैं बड़ी संख्या में और ये विहोशी का आलम क्या है ये जमीन खिजकती जो सप्पा को नजर आती है उसके कारण होश भी उड़ गए हैं और विहोश भी होने शुरूप हो गए हैं भारती अंता पार्टी का देश में सात वर्ष का कारेकाल जो मोदी जी के नेतरत्ब में और पांच वर्ष का परदेश में योगी जी के नेतरत्ब में सपश तोर पर दिखाता है जहां एक और हम जनता को सुरक्षित रखने का काम करते हैं वहीं पर जन से जुड़े हुए मुद्दों को उठाने के लिए मीडिया जो काम करती है उसको भी खुला सुतंत्र उसी तरह से है सरक्षन है ऐसा नहीं है कि सपपा की सरकार है और गुंडे अपराधी मीडिया कर्मियों के उपर किसी का पहरन करें किसी की हत्या करें मुझे लगता दूसरी बात ये है सबसे बड़ी बात ये है कि freedom of speech इसके हम पक्षदर आज से नहीं बहुत पहले से रहें उस समय भी हमने लड़ाई लड़ी और मीडिया लड़ाई लड़ी जब इंदरा गांदी जी एमर्जंसी देश में लेकर आई थी तब भी भारती अंता पाटी ही उस समय का जनसंग लड़ाई लड़ता रहा उस समय का मीडिया का एक बड़ा वर्ग लड़ाई इंदरा गांदी जी और कॉंग्रेस की अमर्जंसी के खलाई भी लड़ता रहा हम तो सदा से ही freedom of speech के पक्षदर है और आगे भी रहेंगे पर ये चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए जी हाँ ऐसे ही नए वीडियो के साथ फिर आपके साथ हाजिर होंगे तब तक के लिए आपसे अलवीदा लेते हैं भारत माता की चैवंदे मातरम जाहिन दोस्तों